कई सारी रेसिपी बनाने के लिए फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल करते हैं, फिर चाहे वो ग्रेवी हो या फिर मिठाई। हालांकि किसी भी डिश को बनाने से पहले हम ये ज़रूर देखते हैं कि मलाई के कारण उसमें कितनी कैलोरी बढ़ जाएंगी। लेकिन अगर आप नहीं जानते तो आपको बता दें कि घर की मलाई स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और इसमें काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स और फैट्स होते हैं। आपके स्वास्थ्य से लेकर बालों और त्वचा तक के लिए डेयरी प्रोडक्ट्स बहुत ही फायदेमंद होते हैं। तो आइए मलाई के फायदे और नुकसान के बारे में जानते हैं। रेड ब्लड सेल्स को बढ़ाए। मलाई में ज़रूरी मिनरल्स होते हैं जो शरीर में रेड ब्लड सेल्स को बढ़ाते हैं। रेड ब्लड सेल्स यानी कि आरसीबी हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं और हीमोग्लोबिन को बनाए रखते हैं, जिससे हमें ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। कुछ मिनरल्स में आयरन होती है जो इन सेल्स के विकास में मदद करते हैं। स्किन के लिए फ़ायदेमंद। खाने में मलाई के इस्तेमाल के अलावा हम इसे अपनी स्किन पर भी उपयोग कर सकते हैं। मलाई हमारी स्किन को खूबसूरत बनाने के साथ कई परेशानियों को दूर करने में मदद करती है। एनर्जी बूस्टर। मलाई में फैट कंटेंट काफ़ी अधिक होता है जो शरीर में एनर्जी बूस्ट करता है। इसके साथ ही ये खोई हुई ताकत को भी लौटाती है। हालांकि यदि आप अपने वजन के कारण इसका सेवन नहीं करते हैं तो अच्छा है, लेकिन अगर आपको एनर्जी लो लग रही है तो थोड़ी सी मलाई को फलों के साथ खा लें, इससे आपको तुरंत एनर्जी मिल जाएगी। बॉडी ग्रोथ के लिए डेयरी प्रोडक्ट होने की वजह से मलाई में काफ़ी अधिक मात्रा में कैल्शियम होता है, इससे हड्डियां मजबूत रहती है। इसके साथ ही इसमें फास्फोरस भी होता है जो शरीर में कैल्शियम को सोखने में मदद करता है। इसके अलावा मलाई खाने से आपके दांत भी स्वस्थ रहते हैं। नर्व और ब्रेन के लिए इसमें मौजूद फॉलेट बहुत ही अच्छा होता है। मलाई में विटामिन ए और सी होने की वजह से ये इम्यून सिस्टम के लिए अच्छी होती है। आँखों की सेहत के लिए मलाई में विटामिन ए होता है जो आँखों की सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। विटामिन ए हमारे रात के विजन का ध्यान रखता है और नाइट ब्लाइंडनेस और मोतियाबिंद की समस्या से दूर रखता है। बालों के लिए फायदेमंद। मलाई में काफ़ी अधिक मात्रा में प्रोटीन होता है और इस वजह से ये बालों के लिए भी बहुत अच्छी होती है। यह बालों को नुकसान पहुंचने से बचाती है। इसके साथ ही ये बालों को बढ़ने में भी मदद करती है। मलाई के ऐसे बहुत सारे हेयर मास्क है जिन्हें आप घर पर बना सकती है और अपने बालों पर लगा सकती है। किडनी स्टोन में फायदेमंद। गुर्दे में पथरी की समस्या होना बहुत ही सामान्य है और कई लोगों को इससे काफ़ी परेशानी भी होती है। पथरी को दूर करने के लिए मलाई में मौजूद कैल्शियम बहुत ही मदद करता है। यहाँ तक कि जिन्हें पथरी की समस्या होती है, उन्हें डॉक्टर डेयरी प्रोडक्ट लेने की सलाह देते हैं। हालांकि एक सीमित मात्रा में ही इनका सेवन करें। मलाई खाने के कुछ नुकसान। अधिक मलाई खाने से आपको अधिक मात्रा में सैचुरेटेड फैट मिलता है, क्योंकि मलाई में मौजूद फैट में सैचुरेटेड फैट की मात्रा ज़्यादा होती है। कई अध्ययन से इस बात का पता चलता है कि सैचुरेटेड फैट अधिक खाने से हाई कोलेस्ट्रॉल का खतरा बढ़ जाता है। अगर आप रोज़ाना अधिक मलाई लेते हैं तो आपको मोटापे की समस्या हो सकती है। किसी भी डिश को बनाते समय आपको बेहद ही कम मात्रा में मलाई मिलानी चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह की और हेल्थ से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।